नमस्कार बिन्द भारत के साथ मैं पुर्दितर पाठी आईए डालते हैं नजर अब तक की सबसे बड़ी ख़बर ख़बर रिवजिले के से मरिया थानाक छेतर के लटियार गाउं की है जहां गद दिवस दो पक्षों के बीच मार पीट हुई थी मार पीट में दोनों पक्ष से लोग घायल हुए थे घायलों को उप्चार के लिए संजय गांदिस पताले भरती कराया गया है घटना के संबन में जानकारी देते हुए रिशिकेश मिश्रा ने बताया कि उनके फिता ओम प्रकाश मिश्रा और दादा बद्री प्रकाश मिश्रा के उपर गाउं के ही सुधाकर मेश और अविशेक ने हमला किया था अचानक हुए हमले में दोनों वेक्ति गंभी रूप से घायल हुए है जिनका उप्चार किया जा रहा है बिवात की वज़ा है गाउं में एक प्राचीन मंदिर है जिसकी जमीन पर मारपीट करने वालों के द्वारा कबजा किया जा रहा था उस जमीन के कबजे को मुक्त कर जाने के लिए ओम प्रकाश मिश्रा और बद्री प्रकाश ने सरपज से मिलकर चोहदी करवा दी थी जिसके चलते हैं क्रवनकारी इर्शा रखते थे उसी रंजिश बस अचानक हमला कर घायल कर दिया आही सुनाते हैं पिडित पक्षी ने क्या जानकारी दिया जिसका कारण मेरे पिता जी और मेरे बबबा को पता चला अधिकरान की उन्होंने आवाज उठाए इसके उसमें और इस पक्षे से उनको लगा कि यह जब तक जिंदा रहेगा तब तक यह मतलब मंदिर की जमीन को कबजा नहीं करने देगा इसलिए उन्होंने मेरे पिता जी और मेरे बबबा जी को मानने की कोशिज की धार-धार हत यह ग्राम लटियार के रहने वाले हैं ग्राम लटियार की समर्या थाना की अंतरवर्ड हाँ मैंने हमने प्रसम यह फाई यार उनके नाम पे लांच करा दी गई है और प्रसम पक्षामी है और जिसके बाद का कारण यह है कि मंदिर की जमीन वह अभी तक रुप कर रहे थे उसमें गलत तरीके से अपना कब्जा की महनवान जी का मंदिर है हमारे घर के सामने है उसों गलत तरीके से कब्जा करके रखे थे और उससे मेरे बबबा जी ने ग्राम की सरपन्ज से मिलके उसको पुरी तरह से संरचित करवा दिया जिसकी ख़बर उनको लग गई और कर लोगा इसके कारण से उनको लगा कि जब तक जिन्दा रहेगा तो मंदिर की मतलग की संपत्य को यूज करने नहीं देगा और उसकी रक्षा करेगा इस कारण से उन्होंने बबबा जी को मानने की कोशिश की पिता जी कि यहां ओम प्रकास मिस्त्रा नाम है किया सब यह सब्सक्राइब करें में आई सीओ में एडमिट हैं हमारा नाम देशी केस मिस्त्रा है